नाउ स्टूडेंट्स देखिए, ये एक बच्चे का डाउट है sin A is equals to cos A if sin A is equals to cos A find the value of two tan square A plus sine square A plus one अब देखो, ऐसे क्वेश्चंस बोर्ड एग्जामिनेशन में जरूर आते हैं बच्चों, जिसमें आपको sin A is equals to cos A दिया होगा। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा बच्चों, क्या दिया होगा आपको एग्जाम में? Sine A is equals to cos A आपको दिया होगा, ठीक, या फिर आपको इस तरीके से दिया होगा, क्या? Cos A is equals to sine A आपको दिया होगा। ध्यान से पूरा पैटर्न समझ लीजिएगा। या फिर आपको class10 में tan A is equals to one दिया होगा, ठीक है, या फिर आपको और का मतलब या फिर आपको बच्चों cot A is equals to one दिया होगा। ये चार चीजें आपको एग्जाम में दी जा सकती हैं। sin A cos A के इक्वल है या cos A sin A, A की जगह थीटा भी हो सकता है, sin theta is equals to cos theta, cos theta is equals to sin theta, tan theta is equals to one, cot theta is equals to one, ठीक है। अब इनमें से कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो याद रखिएगा बच्चों, आपका जो एंगल होता है यहाँ, चाहे ए लिखा हो चाहे थीटा, ये हमेशा 45 होता है, ठीक, class10 के लिए बता रहा हूँ। ये हमेशा कितना होता है आपका 45 डिग्री होता है। क्यों सर? क्योंकि बच्चों आप ट्रिग्नोमेट्री टेबल में जाके देखिए, साइन की वैल्यू और कॉस की वैल्यू कब इक्वल होती है बताइए। अगर मैं थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री टेबल में बच्चों आपकी जाऊं तो आप ध्यान से चेक करोगे तो बच्चों साइन, यहाँ मैंने साइन लिखा, यहाँ मैंने कॉस लिखा, ठीक, और ये मैं एंगल लिख रहा हूँ थीटा, जीरो डिग्री, थर्टी डिग्री, ठीक, 45 डिग्री, उसके बाद बच्चों 60 डिग्री, फिर आपका 90 डिग्री। ये वैल्यूज आपने याद करी होंगी। साइन जीरो कितना होता है, यहाँ मैं वैल्यूज लिख रहा हूँ ब्लू कलर से, sine zero zero, sine thirty कितना होता है one by two, sine forty five कितना होता है one by root two, sine sixty कितना होता है आपका रूट थ्री बाई टू, और साइन नाइन्टी होता है आपका वन। इसी तरीके से कॉस के लिए लिखोगे तो वैल्यू रिवर्स हो जाती है, यानी कि यहाँ से लिखना शुरू करोगे वन और ये इधर आ जाएगा रूट थ्री बाई टू, उसके बाद यहाँ आ जाएगा वन बाई रूट टू, और उसके बाद आ जाएगा वन बाई टू, उसके बाद आ जाएगा जीरो, ठीक। और अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो टैन की अगर हम बात करें, जस्ट मैं आपको याद दिला देता हूं बच्चों, टैन की अब बात करें तो टैन जो है आपका बच्चों, टैन जीरो आपका जीरो होता है, ठीक, टैन जीरो आपका जीरो होता है, फिर टैन थर्टी होता है वन बाई रूट थ्री अगर आप ध्यान दोगे, और टैन फोर्टी फाइव होता है आपका कितना वन होता है। उसके बाद बच्चों टैन सिक्सटी कितना होता है रूट थ्री बाय आपका कितना होता है, ये साइन अपॉन कॉस जब आप करोगे तो ये कितना हो जाता है आपका रूट थ्री हो जाता है, टू से टू आपका कैंसिल हो जाएगा, एंड टैन नाइन्टी होता है आपका नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड। तो ये सब बातें अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ फटाफट। इसी तरीके से अगर आप कॉट की वैल्यू लिखोगे, ठीक है, अब मैं कॉट के लिए पूरा नहीं लिख रहा हूँ, आपको पता होगा, बस मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कॉट फोर्टी फाइव वन होता है, ठीक, बाकी सारी वैल्यूज आप लोगों को बताऊंगी। मैं ये आपको बताना चाहता हूं, यहां पर ध्यान दें बच्चों, साइन और कॉस तब आपस में इक्वल, कब आपस में इक्वल होते हैं 45 डिग्री पे। ये देखिए साइन 45 भी कितना है one by two, sorry one by root two, और कॉस 45 भी कितना है वन बाई रूट टू। तो बस यही मैं आपसे बात कर रहा हूँ, वन बाई रूट टू, यही मैं बात आपसे कर रहा हूँ कि कभी भी अगर sine theta is equals to cos theta दे दिया जाए या cos theta is equals to sine theta दे दिया जाए तो समझ जाइएगा साइन और कॉस की वैल्यू वो इक्वल कराना चाहता है, तो साइन और कॉस की वैल्यू एक ही एंगल पे इक्वल होती है, और वो एंगल कौन सा है 45, क्योंकि साइन 45 भी one by root two, cos forty five भी वन बाई रूट टू। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर थीटा कितना ले लेना है बच्चों, 45 डिग्री। और यहीं पर अगर मैंने आपको बताया था कि tan थीटा अगर आपको वन दे दिया जाए एग्जाम में, tan थीटा अगर आपको वन दे दिया जाए बच्चों एग्जाम में, तब भी आप समझ जाना, देखिए tan थीटा वन यानी कि थीटा कितना होना पड़ेगा 45, tan 45 वन होता है, तब भी आपको थीटा 45 लेना है। और उसके बाद कॉट थीटा अगर आपको कितना दे दिया जाए बच्चों यहाँ पर वन दे दिया जाए, तब भी आपको थीटा कितना लेना है 45, क्योंकि आप देख सकते हैं टेबल से कि कॉट 45 कितना होता है वन। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब इतना करने के बाद जैसे ही आप एंगल निकाल लोगे, ठीक, अब आपको कुछ भी पूछ सकता है, तो उसके लिए आप एग्जाम में तैयार रहिएगा। वो आपको कुछ भी पूछ सकता है। कुछ भी का मतलब है जैसे कि उसने क्या पूछा आपसे बताइए, ये sin A cos A के इक्वल उसने दे दिया तो ए फोर्टी फाइव हमने सेलेक्ट कर लिया। अब कुछ भी में वो आपसे ये पूछ रहा है, ये देखिए two tan square A plus sine square A plus one, ठीक। अब निकाल लीजिए, क्या दिक्कत हो गई बताइए। चलिए निकाल लेते हैं, क्या फाइंड करना है, two into tan square A की जगह आप कितना रखोगे 45, ठीक, क्योंकि ए की वैल्यू आ चुकी, प्लस साइन स्क्वायर 45 और प्लस वन। अब इसको सॉल्व नहीं कर पाओगे आप बताओ, टू इंटू टेन स्क्वायर, अब देखो टेन फोर्टी फाइव कितना होता है वन, तो टेन स्क्वायर फोर्टी फाइव वन का स्क्वायर हो जाएगा भाई, टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू का स्क्वायर, और प्लस साइन फोर्टी फाइव कितना होता है वन बाई रूट टू, ठीक, tan forty five one by root two, तो स्क्वायर लगा है, sorry sine forty five one by root two square लगा है तो स्क्वायर लगा देंगे, प्लस वन, सॉल्व कर लीजिए तो क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर वन, टू वन ज़ा टू हो जाएगा, और प्लस उसके बाद one by root two, one का स्क्वायर वन और रूट टू का स्क्वायर टू, क्योंकि ये स्क्वायर इसको मिलेगा, इसको मिलेगा, प्लस वन, ये लो। अब यहाँ से अगर आप सॉल्व करोगे तो ध्यान से चेक करना बच्चों, सबसे पहले मैं इन दोनों को ऐड कर लेता हूँ, टू प्लस वन कितना आ जाएगा थ्री, थ्री तो ये हो गया, और प्लस में क्या बचा आपके पास one by two, one by two. अब इसको सॉल्व करना आता है, two three six plus one seven, seven by two, ठीक। तो ये आपका फाइनल आंसर यहाँ पर आ गया। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि यहाँ वो आपको कुछ भी दे देगा एग्जाम में, जैसे कि मान लो ऐसा भी सवाल बना सकता है, कुछ भी आपको बना के दे देगा। जैसे कि मान लो उसने बना के दे दिया two into tan square A और प्लस उसने लिख दिया one upon cosec square A और माइनस टू, तो कुछ नहीं करना आपको, ए की वैल्यू बस यहाँ रखते जाना है। जैसे मान लो यही सवाल है तो उसको अगर आप सॉल्व करोगे तो कैसे सॉल्व करोगे बताओ, इसको आप कैसे सॉल्व करोगे, two tan square forty five, ठीक, और plus one upon cosec square forty five है ना, और माइनस टू, ठीक, सॉल्व कर लीजिए तो two into tan square forty five, one का स्क्वायर वन हो जाएगा और प्लस वन अपॉन, अब एक काम कर सकते हो, उसको चाहो तो कॉसेक की वैल्यू देख लो, कॉसेक फोर्टी फाइव की कितना होगा, साइन फोर्टी फाइव का रेसिप्रोकल है ना, कितना होगा root two, one by root two का रेसिप्रोकल है ना, और चाहो तो वन अपॉन कॉसेक को साइन लिख लो ना सीधे, चाहो तो वन अपॉन कॉसेक को क्या लिख लो आप, साइन लिख लो, इसको चाहो तो आप साइन लिख लो। तो ऐसे कुछ भी सवाल आपके बना सकता है वो। साइन स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर्टी फाइव, ठीक, one upon cosec square sine square forty five minus two, यहाँ से हो जाएगा टू वन टू और plus sine forty five one by root two, one by root two का स्क्वायर वन बाई टू हो जाएगा माइनस टू, ये लो माइनस टू से प्लस टू कट गया वन बाई टू। तो ऐसे वो आपको कोई भी फंक्शन बना के दे देगा, जैसे कि एक फंक्शन मैं आपको बना के देता हूँ, आप ट्राई करिएगा। मान लीजिए उसने सवाल दे दिया कि find the value of three cot square, इसी सवाल में है ना, माइनस टू sin A और प्लस कुछ भी दे देगा, cos A, ठीक। तो इसका आंसर कैसे आएगा, थ्री इंटू आपको पता है ए फोर्टी फाइव है तो कॉट फोर्टी फाइव वन होता है, यानी कि वन का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक, minus two into sine A कितना होता है वन बाय रूट टू और प्लस cos A कितना हो जाएगा आपका वन बाय रूट टू, क्योंकि कॉस फोर्टी फाइव भी वन बाय रूट टू होता है, इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे, जो भी आंसर आएगा आएगा, ठीक। थ्री इंटू, अगर आप चाहो तो मैं सॉल्व भी कर सकता हूँ, थ्री इंटू वन थ्री हो जाएगा, क्या मैं यहाँ सॉल्व कर दूँ, समझ जाओगे। थ्री इंटू वन थ्री हो जाएगा, minus two upon root two, so two upon root two और plus one by root two, सही है, ये हो गया। अब इसको आइए मैं आपको सॉल्व करके दिखा दे, दिखाई देता हूँ क्या है। थ्री माइनस कितना था भाई, कितना था, three minus two upon root two plus one upon root two, two upon root two और plus one by root two, सही है। इन दोनों को साथ साथ सॉल्व कर सकते हो, हम्म कर सकते हो, बताओ। ये वन बाय रूट टू है भाई, लाइक एक, एक जैसे टर्म है ना, नहीं समझ में आ रहा है। देखो मैं बताता हूँ आपको, नहीं अच्छा लग रहा है तो ऐसे कर लो भाई, जो प्लस वाला उसको पहले लिख लो, लो अब सही है, अब अच्छा लग रहा है। Plus one upon root two को पहले लिख लिया, minus two by root two को बाद में लिख लिया। अब इसको ऐसे ब्रैकेट में कर लो और इसका एलसीएम ले लो, तो आप साफ साफ देख रहे हो रूट टू रूट टू का एलसीएम रूट टू ही आएगा, तो ऊपर क्या आ जाएगा वन और माइनस टू, ठीक। तो यहाँ से आ जाएगा थ्री और प्लस, अब बताओ one minus two minus one होता है, तो minus one by root two is equals to three और plus minus minus one by root two, ठीक। अब इसका एलसीएम लोगे तो यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि थ्री रूट टू और माइनस वन अपॉन में root two. So this is your final answer. चाहो तो इसको रेशनलाइज कर लेना डिनोमिनेटर को, तो यहाँ से आ जाएगा three root two minus one upon में रूट टू, ठीक। हमने क्या किया, ऊपर भी रूट टू से मल्टीप्लाई किया और नीचे भी रूट टू से मल्टीप्लाई किया, तो यहाँ से क्या आ जाएगा three root two into root two six हो जाएगा, और थ्री रूट टू फिर माइनस का रूट टू आ जाएगा, है ना भाई। रूट टू के अंदर मल्टीप्लाई करो तो इतना ही आ जाएगा, अब अपॉन में root two into root two two, तो this is your final answer, six minus root two divided by two. तो ऐसे वो आपको कुछ भी वैल्यूज दे देगा एग्जाम में, मतलब कोई भी फंक्शन आपको एग्जाम में दे देगा तो आपको सॉल्व करना पड़ेगा। ये क्वेश्चन तो आसान था, यहाँ फंक्शन कुछ भी आ सकता है, आपको ए की वैल्यू फोर्टी फाइव रखनी है, ठीक। I think आपको बात समझ में आई होगी।